एक समय की बात है जब एक बुद्धिमान और नेक राजा विक्रमादिथ्य नामक राजा विक्रमपुर के राजा थे। उनके राज्य में लोग सुखी और शांतिपूर्ण थे और सब अच्छा चल रहा था। लेकिन एक दिन उनकी शांति को तबाह कर दिया गया जब दुश्मन राजा मारथंड ने एक भारी सेना के साथ अचानक विक्रमपुर को हमला किया। राजा विक्रमादिथ्य को अपहर्तव्य होने का सामना करना पड़ा और उन्हें अपने राज्य की रक्षा नहीं कर पानी पड़ी। वह अपने लोगों को बचाने के लिए बेहद उत्सुक थे, इसलिए उन्होंने अपने मित्र वीरनायका को एक संदेश भेजा जो एक पड़ोसी राज्य का शासक था। वीरनायका अपने साहसिकता और मजबूत सेना के लिए प्रसिद्ध थे। जब वीरनायका ने यह तत्परता वाला संदेश प्राप्त किया तो उन्होंने समय बर्बाद नहीं किया। वह जल्दी से अपने निष्ठावान सैनिकों को इकट्ठा किया और अपने दोस्त की मदद के लिए आए। वीरनायका के आगमन के साथ ही युद्ध विक्रमपुर के पक्ष में बदल गया। मिलकर वे मारथंड की सेनाओं के खिलाफ साहसपूर्वक लड़े और विजयी हुए। राजा विक्रमादिथ्य ने वीरनायका के अटूट समर्थन के लिए कृतज्ञता व्यक्त की और उनकी मदद के लिए उन्हें धन्यवाद दिया। समय बीता और वीरनायका अपने ही राज्य में संकट का सामना करने लगे। वहां एक बहुत ही गंभीर सूखा हुआ और भूमि बंजर हो गई, जिसके कारण खाद्य और संसाधनों की कमी हो गई। वीरनायका ने अपने दोस्त राजा विक्रमादिथ्य की ओर मुड़कर मदद के लिए देखा। उन्होंने अपने संघर्षरत लोगों के लिए भोजन और आश्रय की मांग की। दुर्भाग्य से विक्रमादिथ्य ने हिचकिचाहट की और मदद करने से इनकार कर दिया। विक्रमादिथ्य ने कहा कि भविष्य में अगर उसे वही समस्या सामने आती है तो उसे खुद ही सामना करना होगा और किसी से मदद नहीं ले सकेगा या अन्य लोग उसकी मदद करने से इनकार कर सकते हैं। यह वीरनायका को गहरी चोट पहुंचाई, क्योंकि उन्होंने अपने दोस्त से अपनी आवश्यकता के समय में सहायता की उम्मीद की थी। वीरनायका बेचैन और निराश होकर सच्ची मित्रता और निष्ठा के बारे में एक मूल्यवान सबक सीखे। विक्रमादिथ्य की सहानुभूति की कमी और मदद करने की नाकामी ने वीरनायका को उनके रिश्ते पर सवाल करने पर मजबूर किया। जल्द ही एक और प्रबल राजा ने वीरनायका के पास दिलचस्प प्रस्ताव के साथ आपूर्ति की। यह राजा वादा करता था कि वह वीरनायका के राज्य का संपूर्ण ध्यान रखेगा, स्थिरता और समृद्धि प्रदान करेगा। बदले में उसने वीरनायका से मांगा कि वह उसकी समर्थन करें और विक्रमादिथ्य के खिलाफ युद्ध में सहायता करें।
नाराजगी और दर्द से भरे हुए वीरनायका ने प्रस्ताव स्वीकार कर लिया। विरोधी राजा के साथ मिलकर वे विक्रमादिथ्य के सामने आए और उनकी संयुक्त सेनाओं ने उसके लिए बहुत ही बलवान साबित हुए। विक्रमादिथ्य को हार मिली और उसका राज्य उसके पूर्व मित्र और प्रतिद्वंदी राजा के हाथों में गिर गया। कहानी का सिद्धांत है कि सच्ची मित्रता को आपातकाल में परीक्षण किया जाता है। यह कहानी हमें दिखाती है कि सच्चे मित्र होने कितना महत्वपूर्ण होता है, जो हमारे साथ खड़े होकर हमें सहायता देते हैं जब हमें सबसे ज्यादा जरूरत होती है। विक्रमादिथ्य की वीरनायका की मदद न करने की गलती ने उनकी मित्रता की झुकाव को उजागर किया, जिससे दुर्भाग्यपूर्ण परिणाम हुए।